प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दो दिवसीय UAE दौरे की खूब चर्चाएं हैं। अपने इस दौरे के आखिरी दिन यानी बुधवार को पीएम मोदी राजधानी AbuDhabi में पत्थरों से बने पहले हिंदू मंदिर का उन्होंने उद्घाटन किया। साल 2015 के बाद से पीएम मोदी का ये सातवां UAE दौरा है और पिछले आठ महीनों की बात करें तो पीएम तीन बार UAE जा चुके हैं और इससे ये पता चलता है कि खाड़ी के इस्लामिक देश UAE के साथ भारत के रिश्ते कितने मजबूत हो गए हैं। भारत की विदेश नीति की इस सफलता पर Pakistan के पूर्व राजनयिक और भारत में Pakistan के पूर्व उच्चायुक्त अब्दुल बासित ने कहा कि Pakistan को भारत की मजबूत होती विदेश नीति पर नजर रखनी होगी और ऐसी कोशिश करनी होगी जिससे भारत को फायदा ना मिले। एक तरफ जहां पीएम मोदी UAE के दौरे पर रहे तो वहीं दूसरी तरफ सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे भी सोमवार से अमेरिका के चार दिवसीय दौरे पर हैं और इस दौरे का मकसद दोनों देशों के बीच गहरे सैन्य सहयोग और रणनीतिक साझेदारी को और मजबूत करना है। अमेरिका जो लगातार कहता रहा है कि भारत उसका सबसे विश्वसनीय सहयोगी है। भारत की बढ़ती विदेशी साख पर अब्दुल बासित ने अपनी झुंझलाहट दिखाते हुए Pakistan को सलाह दे दी है कि वो भारत से सीख ले। अब्दुल बासित जो कि पूर्व राजनयिक है Pakistan के, उन्होंने कहा कि भारत के आर्मी चीफ अमेरिका के दौरे पर हैं। भारत और अमेरिका के रिश्ते खूब मजबूत हो रहे हैं। भारत, रूस, चीन और अमेरिका के बीच जो कुछ हो रहा है उससे खूब फायदा उठा रहा है, यानी दोनों तरफ भारत खेल रहा है और हमें इस पर कड़ी नजर रखनी होगी। हमें देखना पड़ेगा कि भारत को इसका फायदा ना मिले। हमें कोशिश करनी है कि हमारा जो स्पेक्ट्रम है, हमारी जो साख है, वो किसी भी तरह से कमतर ना हो, उसकी विश्वसनीयता खत्म ना हो। इसके साथ ही अब्दुल बासित ने भारत की विदेश नीति की सफलता को लगभग स्वीकारते हुए कहा कि भारत सभी देशों से बनाकर चल रहा है। उसने रूस से जहां एस फोर हंड्रेड भी खरीद लिए हैं और अमेरिका से भी रक्षा सहयोग बढ़ा रहा है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इन सब की वजह से हमारे लिए यानी Pakistan के लिए काफी मुश्किलें पैदा हो गई हैं, लेकिन हम देश के अंदर ही उलझ कर रह गए हैं, हम कमजोर हो गए हैं, चाहे आर्थिक रूप से हो या फिर राजनीतिक रूप से। अल्लाह ने हमें बहुत सी नेमतें दी हैं, लेकिन हम समझ नहीं रहे हैं और सब चीजों को धीरे धीरे खोते जा रहे हैं। पीएम मोदी के UAE दौरे को लेकर अब्दुल बासित ने कहा कि पीएम मोदी 2015 से अब तक करीब सात बार UAE जा चुके हैं और पिछले आठ महीनों में ये उनका तीसरा UAE दौरा रहा। उन्होंने कहा कि इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि भारत किस तरह से धीरे धीरे अपनी जगह बढ़ा रहा है, खासतौर से अरब देशों में। उन्होंने कहा आगे कि ज्यों-ज्यों भारत का विदेशों में दायरा बढ़ रहा है, Pakistan का घटता जा रहा है। हाल ही में Qatar ने मौत की सजा सुनाए आठ भारतीय पूर्व नेवी अफसरों को रिहा कर दिया। ये भी बताता है कि भारत बड़े ही फोकस तरीके से अरब देशों के साथ अपने रिश्ते बढ़ा रहा है और Pakistan को इससे सीखना चाहिए। पीएम मोदी ने UAE के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन सलमान को भाई कहकर उनके साथ एक मजबूत व्यक्तिगत रिश्ता कायम किया है।
शेख मोहम्मद अमेरिका पर अपनी निर्भरता कम कर रहे हैं और एक स्वतंत्र विदेश नीति बना रहे हैं। वहीं इधर दिसंबर में उन्होंने पुतिन को होस्ट किया था। तो पीएम मोदी के UAE दौरे में दोनों देशों के बीच कई अहम समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर भी हुए हैं और अब पीएम मोदी Qatar पहुंच गए हैं। और पीएम मोदी की इस वक्त में Qatar यात्रा इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि आठ पूर्व भारतीय नौसेना कर्मियों की रिहाई के कुछ दिनों बाद ही उनकी ये यात्रा हो रही है और इसे भारत की बड़ी कूटनीतिक जीत माना जा रहा है। पीएम मोदी की यात्रा नेताओं को बहुआयामी साझेदारी को और गहरा और मजबूत करने के तरीकों पर चर्चा करने का अवसर प्रदान करेगी। और इसी तरीके से अरब देशों में भारत की जो दोस्ती बढ़ती जा रही है, पैठ बढ़ रही है, उसे लेकर Pakistan को मिर्ची लगी हुई है।